गाइस कैसे हैं आप? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to factory data reset. So guys आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं वीवो के इस डिवाइस को आप किस तरीके से Fectory Data Reset कर पाएंगे। यहाँ पर आपके फ़ोन में बहुत ज़्यादा डाटा हो गया है, बहुत ज़्यादा हैंग करने लगा है फ़ोन, तो आप इसे एक बार रीसेट कर लें। ओके सो गाइस वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है। So guys without any waste time let's go start video. First of all यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर जाना होगा और यहाँ पर सबसे नीचे आ जाना है। ओके, उसके बाद यहाँ पर आपको सिस्टम वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और एक बात का ध्यान रख लीजिए, अगर आपको कोई भी डाटा आपको बचाना है तो उसका बैकअप पहले से ले लें। मैं यहाँ पर आपको बैकअप लेने का तरीका नहीं बताने वाला हूँ। बैकअप आप यहाँ से ले सकते हैं, बैकअप एंड रिस्टोर पे जाके यहाँ से कोई भी ईमेल आईडी पे आप बैकअप ले सकते हैं। ओके, बट मैं यहाँ पर आपको Full Reset करके दिखाने वाला हूँ अपने फ़ोन को। ओके, तो रीसेट, यहाँ पर रीसेट ऑप्शन मिल जाते हैं, इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आपको erase all data fectory data reset. Okay, तो फैक्ट्री रीसेट पे जाएंगे तो यहाँ से आपके फ़ोटोज़, वीडियोज़, गूगल अकाउंट, सिस्टम के ऐप्स वगैरह, डाउनलोड, सब कुछ यहाँ पर डिलीट हो जाता है। ओके, तो यहाँ से इरेज ऑल डाटा मिल जाता है, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पैटर्न ड्रॉ कर देना है या फिर पासवर्ड जो भी डाला है आपने वो फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर एक बार और ऑप्शन आ जाता है इरेज ऑल डाटा, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर आपका फ़ोन बंद हो जाता है। बंद होने के बाद इसे खोलने में कुछ टाइम लग सकता है, जैसे कि पाँच सात मिनट का टाइम लग सकता है। उसके बाद आपका फ़ोन फर्स्ट टाइम सेटअप होगा। उसके बाद आपको फर्स्ट टाइम सेटअप करना है, जैसे नया फ़ोन लेके आते हैं उसी तरीके से आपको अपना फर्स्ट टाइम सेटअप कर लेना है। तो यहाँ पर clear clearing data, do not use the device, तो यहाँ का फ़ोन का डाटा सारा डिलीट हो रहा है। ओके, तो हम अभी वेट कर लेते हैं जब तक यहाँ पर फ़ोन स्टार्ट हो रहा है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करें अपने फ्रेंड में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। ओके, तो यहाँ पर हम अभी वीडियो को पॉज कर देते हैं, अभी इसे खुलने में कम से कम पाँच मिनट का टाइम लग जाएगा। ओके ओके तो यहाँ पर हमारा फ़ोन स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पर अपने फ़ोन का फर्स्ट टाइम सेटअप कर लेना है। ओके, तो यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। ओके, और यहाँ पर आपको अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है, तो इंडिया है हमारा, तो इंडिया सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपको टिक कर देना है और इसे नेक्स्ट कर देना है। ओके, उसके बाद यहाँ पर सेटअप ऑफलाइन कर लेते हैं, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू करने का करने के बाद यहाँ पर आपको डेट एंड टाइम यहाँ पर सेट कर लेना है, या फिर बाद में भी कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ से अभी फ़िलहाल नेक्स्ट कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पर ऊपर की ओर स्वाइप कर देना है। ओके, इस तरीके से।
और यहाँ से एक्सेप्ट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप फिंगर या पैटर्न लगा सकते हैं, बट अभी स्किप कर देते हैं इसे। उसके बाद यहाँ पर एग्री पर क्लिक कर देना है और नेक्स्ट कर देना है। ओके, यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर इसे स्किप कर देते हैं, ये एप्लीकेशन बाद में डाउनलोड करेंगे, स्किप कर देते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पर नेविगेशन बटन लगाना चाहते हैं या फिर गेस्टर सेटिंग, तो गेस्टर सेटिंग पे कर देते हैं और नेक्स्ट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर गेट स्टार्ट पर क्लिक कर देते हैं। ओके, तो यहाँ पर हमारा फर्स्ट टाइम सेटअप कंप्लीट हो चुका है। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पर आप अपने फ़ोन का फर्स्ट टाइम सेटअप कर पाएंगे Full Reset करने के बाद। ओके, तो यहाँ पर गैलरी पे जाते हैं तो यहाँ पर हमारा कुछ भी डाटा नहीं होगा। ओके, तो यहाँ पर पैटर्न लॉक, पासवर्ड लॉक सब कुछ यहाँ से हट चुका है। तो इस तरीके से आप अपने डिवाइस को Full Reset कर पाएंगे। सो गाइज, I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।